तो दोस्तों zydus Life science ने अपने क्वार्टर टू के नंबर को डिस्क्लोज कर दिया है। तो चलिए देखते हैं क्या है नंबर्स के अंदर, क्योंकि नंबर्स देखने में तो अच्छे लग रहे हैं, कैसे क्या है चलिए देख लेते हैं। तो ये डाटा बेसिकली मिलियंस में दिया हुआ है, मैं आपको करोड़ में कन्वर्ट करके समझाता हूँ, ईजी होगा समझने के लिए। तो देखिए पिछले क्वार्टर में क्या होता है, पिछले क्वार्टर में कंपनी का जो टोटल रेवेन्यू जो कंपनी ने ऑपरेशन के थ्रू जनरेट किए थे वो चार हज़ार बहत्तर करोड़ के आसपास था। पिछले साल देखा जाए तो पिछले साल मात्र सैंतीस सौ उनसठ करोड़ था, जो कि बढ़ के इस क्वार्टर में चार हज़ार एक सौ चौंतीस करोड़ के आसपास आ गया है। तो कह सकते हैं कि कंपनी के रेवेन्यू के अंदर ऑलमोस्ट बोल सकते हैं कि दस परसेंट के आसपास की तेजी है साल दर साल। लेकिन जब क्वार्टर क्वार्टर जाते हैं तो वहाँ पे अप्रोक्सीमेटली तीन परसेंट के आसपास की तेजी आपको देखने को मिल रही है। तो कंपनी का रेवेन्यू तो अच्छा है, कंपनी ने साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर दोनों में अच्छे नंबर्स लाए हैं। चलिए एक्सपेंस देख लेते हैं, एक्सपेंस में क्या हुआ है। पिछले क्वार्टर में कंपनी ने तीन हज़ार चार सौ चौवन करोड़ खर्च किए थे, पिछले साल तीन हज़ार सड़सठ करोड़ खर्च किए थे, जबकि इस क्वार्टर में तीन हज़ार पाँच सौ छत्तीस करोड़ कंपनी ने खर्च किए हैं। तो ऑब्वियस है कि इस क्वार्टर में कंपनी के थोड़े से रेवेन्यू भी ज़्यादा हैं, जिस वजह से आपको एक्सपेंस हाई देखने को मिल रहा है। चलिए कंपनी का प्रॉफिट देख लेते हैं, कंपनी ने क्या प्रॉफिट बनाया। तो देखिए पिछले क्वार्टर में क्या हुआ था, पिछले क्वार्टर में एक सेकंड, पिछले क्वार्टर में कंपनी का अगर प्रॉफिट देखा जाए तो ये रहा हमारे पास नेट प्रॉफिट। पिछले क्वार्टर में कंपनी ने 526 करोड़ प्रॉफिट शो किया था, पिछले साल 725 करोड़ का प्रॉफिट था, जो कि इस क्वार्टर में देखा जाए तो 517 करोड़ के आसपास प्रॉफिट बनाए। जी हाँ, तो कह सकते हैं कि कंपनी का जो प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा कि साल दर साल के अंदर हल्की सी गिरावट है, हल्की क्या बहुत ज़्यादा गिरावट है, अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं कि तीस परसेंट के आसपास की गिरावट है साल दर साल कंपनी के प्रॉफिट के अंदर। और क्वार्टर क्वार्टर बात करें तो वहाँ भी अप्रोक्सीमेटली आप बोल सकते हैं कि दो परसेंट के आसपास की गिरावट आपको देखने को मिल रही है। क्यों गिरावट देखने को मिल रही है? क्योंकि मैं आपको बताऊं, कुछ पिछले क्वार्टर में मतलब पिछले साल कंपनी को एक्सेप्शनल आइटम के थ्रू एक सौ बारह करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, लेकिन इस क्वार्टर में कंपनी को कुछ नहीं प्रॉफिट हुआ है। पिछले क्वार्टर मतलब पिछले साल कंपनी को अदर एक्सपेंस में कम खर्चे हुए थे, जबकि इस क्वार्टर में अदर एक्सपेंस में ज़्यादा खर्चे हुए हैं। तो ये सारी चीज़ अगर आप गौर से देखेंगे, रिजल्ट को अच्छे से समझेंगे तो आपको पता चलेगा कि नंबर्स अच्छे हैं, ख़राब नहीं है, नंबर्स अच्छे हैं। बस प्रॉब्लम कहाँ आई है, प्रॉब्लम आई है कि कंपनी इस क्वार्टर में थोड़े एक्सपेंस के ऊपर कंट्रोल नहीं कर पाई, जिसकी वजह से ये जो प्रॉफिट है ना उसके अंदर गिरावट आपको देखने को मिलेगी। वरना अगर आप देखेंगे तो कंपनी का रेवेन्यू अच्छा है साल दर साल क्वार्टर क्वार्टर दोनों, उस हिसाब से देखें तो मेरे हिसाब से लगता है नंबर्स पॉजिटिव साइड पे है। हो सकता है कि सेंटीमेंट वीक होने की वजह से, क्योंकि लोग बस आते हैं देखते हैं कि प्रॉफिट क्या हुआ, प्रॉफिट गिरा हुआ है, ओके चलो बेच के भागते हैं, तो इस वजह से कुछ लोग बेच के भागना चाहेंगे। लेकिन मेरे हिसाब से पॉजिटिव नंबर है, बने रहिए शेयर के अंदर। वैसे भी मोमेंटम अपसाइड का बना हुआ है, एक दो दिन की गिरावट उसके बाद तेजी आपको देखने को मिल सकती है। तो बस यही बताना था, साथ में बताता वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, साथ में साथ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।